फिल्मोरा का Instant Cutter कैसे काम करता है वो इस ट्यूटोरियल में हम देखेंगे। एक इजी मोड होता है, एक Instant Cutter होता है, एक्शन कैम टूल है और फिर ये फुल फीचर मोड है। यहाँ पर Instant Cutter को हम यूज़ करेंगे। इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर हम पहुँचते हैं ओपन फाइल। तो ये पहले आप इसको ढंग से देख लीजिए ये किस प्रकार का इंटरफेस है। और लेफ्ट साइड के अंदर देखिए बिल्कुल ईजी इंटरफेस है। तो हम ओपन फाइल करते हैं। यहाँ पर ओपन फाइल किया हमने और ओपन फाइल करने के बाद मैंने एक क्लिप बना के रखी है इसमें, और ये मैंने इसलिए बना के रखी है ताकि मैं इसको यूज़ कर सकूं आपको बताने के लिए। मैं इसको डबल क्लिक करता हूं तो डबल क्लिक करते ही इसने इसको इंपोर्ट कर लिया है। ये क्लिप यहाँ पर आ गई है। तो अब क्या है कि या तो मैं इसको थोड़ा छोटा कर सकता हूँ, मतलब यहाँ से लेके और ये पीछे की तरफ जो कर्सर है इसको यहाँ पे ले जाके मैं एक साथ ही मैं एक्सपोर्ट कर सकता हूँ, मगर थोड़ा सा एडवांस्ड करते हैं हम। हम क्या करते हैं कि इसके अंदर कई सारी अलग-अलग जगह है, बीच-बीच में से हमें इसको काटना है। तो कहाँ-कहाँ से काटना है एक बार हम देखते हैं। पहले देखते हैं कि ये क्लिप क्या है। शुरू करते हैं।
फिल्मोरा के अंदर ये मैं आपको वीडियो बना रहा हूँ जो इसको मैं अभी यूज़ करने वाला हूँ एडिटिंग के अंदर। और ये जो बिल्कुल जो बेसिक एडिटिंग है, यानी कि कुछ टुकड़े काटना और उसको मर्ज करना, ये मैं सिखाऊंगा। तो आप नॉर्मली किसी भी प्रोडक्ट की अगर आपको इन्फॉर्मेशन देनी है तो आप कैसे देते हैं, आप शुरुआत में उसको कैमरे को ऑन करते हैं और कैमरे को ऑन करने के बाद में अपनी जगह पर पहुंचते हैं, फिर आराम से थोड़ी सी गले की खराश वगैरह ठीक करते हैं <clears throat> और उसके बाद में फिर सोच के और बोलना शुरू करते हैं। और फिर ये सोचते हैं मैं ऐसे शुरू करूं या ऐसे शुरू करूं। चलिए हमने ऐसे शुरू किया इसको। तो अब मैं यहाँ से कट करूंगा और आगे बताऊंगा।
तो यहाँ पर मैंने इसको पॉज कर दिया है। पॉज इसलिए किया है क्योंकि मुझे पता है कि यहाँ से आगे मुझे जो मैं बोल रहा हूँ वो मुझे वीडियो में रखना है। तो सबसे पहले ये देखिए यहाँ पर एक है सेट पॉइंट इन और इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो अब ये आप ये देखिए कि ये जो क्लिप है ये छोटी क्लिप दिखा रहा है। तो यहाँ से अब क्लिप बननी शुरू होगी। तो हम एक बार इसको प्ले करते हैं।
हेलो दोस्तों, आज मैं इस प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा जो कि है एक माइक्रोफोन। ये मैंने मंगाया है अपने नए कैमरे के लिए और इसमें क्या-क्या आया है वो मैं आपको बताने वाला हूं।
तो यहाँ पर मैंने दोबारा से पॉज कर दिया है क्योंकि मुझे ये पहली जो क्लिप है इतनी ही रखनी थी। तो उसके लिए मुझे अब क्या करना है, ये जो राइट साइड में सेट आउट पॉइंट है इसको मैं क्लिक करता हूं और ये देखिए देख छोटी सी क्लिप यहाँ पर दिखाई देने पड़ रही है। तो ये जो एक छोटी सी क्लिप है ये एक सेगमेंट है। इस सेगमेंट को हम ऐड करते चलते हैं और कई सारे सेगमेंट्स हम इसमें से निकालेंगे। तो यहाँ पे नीचे यहाँ पे एक बटन दे रखा है ऐड सेगमेंट का, इसको मैं क्लिक कर देता हूँ।
और ऐसा करते ही ये ऊपर आप देखिए तो यहाँ पर दो क्लिप्स दिखाई देने लग गई हैं। एक तो वो जो हमने अभी सेलेक्ट करी है और दूसरी वो, वो जो दूसरी जो क्लिप है इसको ध्यान दीजिए और आगे जो एक और क्लिप करेंगे उस समय भी आप ध्यान देना कि जहां पर पहली वाली क्लिप खत्म हुई है वहीं से दूसरे वाले की शुरुआत ऑटोमेटिकली इन्होंने कर दी है सॉफ्टवेयर ने। मगर ज़रूरी नहीं है कि वहीं तक रखें, क्योंकि हम वहां तक रखने वाले नहीं हैं, हम इसको और आगे तक ले जाने वाले हैं। चलिए दूसरी क्लिप कहाँ से शुरू होती है उसके ऊपर हम नज़र डालते हैं। इसको मैं प्ले करता हूँ यहाँ से।
अब इतना बोलने के बाद में इसको नीचे रखना पड़ेगा, कैमरे के एंगल को चेंज करना पड़ेगा और कई सारी क्लिप्स बनानी पड़ेंगी। उसके बजाय अगर जैसे 10 मिनट 15 मिनट के अंदर ही पूरी की पूरी रिकॉर्डिंग आप कर लेते हैं तो उसके बजाय आपको ठीक ये रहता है कि उसी को चलने दो और बाद में फिर क्लिप करेंगे। जैसे अब मैं इसको यहाँ पे रख देता हूँ और मैं इसको नीचे करता हूँ और ये सब चीज़ चल ही रही है इस समय। मैंने इसके ऊपर फोकस कर दिया और अब मैं यहाँ से कट करूँगा, स्टार्ट।
तो यहाँ से मुझे पता है कि मुझे दूसरी क्लिप है वो यहाँ से मुझे इंक्लूड करनी है जो मेरे फाइनल वीडियो में रहनी है। तो मैं इसके लिए लेफ्ट साइड वाला जो है पॉइंट इन करूँगा, इस वाले के ऊपर जाके क्लिक करूँगा, क्लिक कर दिया और अब मैं इसको प्ले करता हूँ। तो यहाँ से जो क्लिप है वो शुरू हो जाएगी और जब तक मैं इसका पॉइंट आउट नहीं करूँगा ये पूरा का पूरा इंक्लूड करेगी। तो एक बार देखते हैं इसमें क्या है, प्ले करते हैं।
तो ये यहाँ पर हमने रख दिया है। हम इसके अंदर देखते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल है। इसको बॉक्स को हम खोलते हैं। सबसे ऊपर एक फोम रखा हुआ है, इस फोम को हम साइड में रख देते हैं। उसके नीचे एक बैग है, इस बैग के अंदर आराम से हमारा जो माइक्रोफोन है वो आ जाएगा। और उसके नीचे ये हमारे पास में एक माइक्रोफोन है जिसको मैंने अमेजन से मंगाया है। और इसको, इसके बारे में और जानकारी देते हैं आपको कि ये नीचे ऊपर यहाँ पे लगाने के काम में आते हैं और एक सिलिका जेल है। तो
तो यहाँ पर इसको हमें दूसरी क्लिप ख़त्म करनी है। मुझे पता है क्योंकि मैंने रिकॉर्ड किया है कि क्लिप ख़त्म करनी है, मगर फिर भी आगे पीछे ले जाया जा सकता है। जैसे लास्ट में इसके अंदर एक वर्ड एक्स्ट्रा आ गया तो, तो मुझे इसको यहाँ से कर्सर को थोड़ा सा पीछे ले जाना पड़ेगा और फिर मैं चेक करूँगा। थोड़ा सा मैं पीछे ले गया,
तो
दोबारा से उसको चेक करिए, बस यहाँ पर, और इसको सेट पॉइंट आउट कर देते हैं। यानी कि एक छोटी सी क्लिप और आ गई हमारे पास में। और फिर हमें क्या करना है, ये ऐड सेगमेंट पे क्लिक कर देना है। ये हमने कर दिया ऐड सेगमेंट। अब इस तरफ देखिए तीन क्लिप्स हो गई हैं हमारे पास में, जो दो क्लिप्स थी हमारे पास में और जो तीसरी क्लिप है जो बचा हुआ है उसको ऑटोमेटिकली इसने फिल्मोरा ने क्लिप मांग मानकर आपका काम थोड़ा आसान कर रखा है। अब देखते हैं इसके अंदर से एक और क्लिप मुझे निकालनी है, सेगमेंट निकालना है, कैसे निकालते हैं पहले मैं इसको प्ले करता हूं।
तो इतना आपने बना लिया।
तो इतना आप बनाने के बाद में, हालांकि मैंने ये ढंग से इंफॉर्मेशन नहीं दी है क्योंकि मुझे प्रोडक्ट जो है वो मेरे लिए ज़रूरी नहीं था, मेरे लिए ज़रूरी था कि इस क्लिप को मैं आप बनाऊं और इसको आप यूज़ कर सकें। तो लास्ट के अंदर फिर आप यही कहेंगे, दोबारा से बोलेंगे अपना जो चैनल है वो सब्सक्राइब वगैरह करने के लिए। तो आप उस प्रोडक्ट को लेकर खड़े हो जाएं दोबारा से, या जो भी आपका तरीका है। और फिर ये तीसरा कट, यानी कि पहला, दूसरा, ये तीसरा कट आ गया है।
तो यहाँ पर मुझे पॉज किया मैंने क्योंकि मुझे पता है कि यहाँ से मैं बोलने वाला था। लेफ्ट साइड में गए, पॉइंट इन कर दिया और फिर उसके बाद में इसको मैंने वापस प्ले किया।
तो कैसा लगा आपको हमारे प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन? आपको इस प्रोडक्ट के बारे में अगर और भी कुछ जानकारी लेनी है तो आप नीचे कमेंट करिए और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।
तो यहाँ पर मैंने दोबारा से पॉज किया और मैंने दोबारा से सेट पॉइंट आउट किया और अब मुझे इस ऐड सेगमेंट को नहीं क्लिक करना है, नहीं तो चार क्लिप्स बन जाएंगी। और चार इसलिए बन जाएंगी क्योंकि जैसे ये उधर जाएगी तो साइड वाले को एक और क्लिप बनाने की कोशिश करेगा, तो लास्ट वाले को ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। मगर आपसे अगर गलती से हो गया है तो भी उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जैसे हम आगे दिखाते हैं आपको, एक बार इसको प्ले करते हैं और बाकी इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं।
ऐसा बोलने के बाद में आप क्या करोगे, आओगे और अपना इसको ऑफ करोगे।
तो यहाँ पर कुछ क्लिक नहीं करना है क्योंकि ये एक इन्फॉर्मेशन थी जो मैं आपको देना चाह रहा था। तो इस समय हमारे पास में देखिए यहाँ पर तीन कट ऑलरेडी दिखाई दे रहे हैं, पहला, दूसरा और तीसरा, और तीसरे कट पर हम इस समय ऑलरेडी मौजूद हैं। अब हमें क्या करना है, और कभी-कभी आप अगर गलती से ऐड सेगमेंट कर देते हैं, चलिए मैं कर ही देता हूँ। यहाँ पर ऐड सेगमेंट जैसे मैंने किया तो ये जो तीन कट थे हमारे रिक्वायर्ड थे वो आए, उसके अलावा ये चौथा कट ऑटोमेटिकली इसने फिल्मोरा ने ले लिया, मगर कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें क्या करना है कि हमें इन तीन कट्स को यूज़ करना है और यहाँ पर जाना है और एक्सपोर्ट करना है। और एक्सपोर्ट के ऊपर मैं बटन दबाता हूँ। जैसे ही मैंने इसको क्लिक किया, इसने पूछा कि, कि इसको हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं, हम कहते हैं बिल्कुल कर दीजिए। ओके मैंने क्लिक किया और साथ ही के अंदर ये एक्सपोर्ट करना इसने शुरू कर दिया और एक्सपोर्ट हो गया है, जिसको हम देख सकते हैं। तो अब हमारे पास में ये चार क्लिप्स हैं, जिसके अंदर से चौथी वाली क्लिप जो है वो तो ऐसे ही आ गई। अब हम चाहते हैं इन तीनों क्लिप्स को मर्ज करना, तो वो काम भी हम फिल्मोरा से ही करेंगे। इसको एक बार मिनिमाइज करते हैं और हम यहाँ जाते हैं इसी फिल्मोरा में इस ट्रिम के साथ में मर्ज पे क्लिक करके, मर्ज पे क्लिक किया और अब की बार जब हम ओपन फाइल करेंगे डॉक्यूमेंट्स में वंडरशेयर फिल्मोरा में लॉसलेस पाथ, और यहाँ पर ये चार चीज़ें आ गई हैं जिसके अंदर ये हमको पता है ये एक्स्ट्रा आ गया था। हम इसको चाहें तो यहीं से भी डिलीट कर सकते हैं या बाद में भी कर दीजिए, क्योंकि शुरू में कभी-कभी डिलीट करने से कोई ऐसी चीज़ भी डिलीट हो जाती है जो आप शायद नहीं करना चाहते हो, तो रिसाइकल बिन में जाके उसको रिकवर किया जा सकता है। तो मैं इन तीनों की तीनों क्लिप्स को एक साथ में पकड़ता हूँ और ओपन कर देता हूँ।
तो यहाँ पर ये तीनों की तीनों क्लिप्स ओपन हो गई हैं और ये दिखाई दे रही हैं। ये देखिए ऊपर ये दूसरी क्लिप और ये तीसरी क्लिप। तो आप अगर इसको सुनना चाहें तो आप इसको सुन सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पर एक और बटन है। ये जो बटन है ये ऊपर नीचे वाला जो साइन दे रखा है, इससे आप इसको उठा के अगर नीचे रखना चाहें तो ये नीचे आ सकता है और नीचे आ सकता है। मगर ये देखिए फिल्मोरा ने खुद ही ने फिल्मोरा एडिटिंग नाम से जो क्लिप थी उसका फिल्मोरा एडिटिंग वन टू थ्री कर रखा है। तो इसकी वजह से मैं कभी इसको गलती नहीं करूंगा। जो सेगमेंट है वो टाइमलाइन के अंदर ऑटोमेटिकली मुझे दिखाई दे जाते हैं। ये नंबरिंग वन टू थ्री फिल्मोरा की की हुई है और ये जो फिल्मोरा एडिटिंग नाम है ये उस क्लिप का नाम है जो मैंने बनाई थी शुरू में। तो हम इसको अब एक्सपोर्ट करते हैं और ये दोबारा से वही पूछेगा और लो जी एक्सपोर्ट हो गया है। और ये जो और ये जो एक्सपोर्ट हो गया है, अब इसको देखते हैं इसमें क्या है। तो देखा कितना इजी फीचर है ये। एक तरफ है यहाँ पे ट्रिम, पहले आप कोई क्लिप लीजिए, उसको ट्रिम कीजिए, एक्सपोर्ट कीजिए और उसके बाद में ये दूसरा जो मर्ज है उसमें जाकर आप उसको मर्ज कर दीजिए। ये सबसे बेसिक ट्यूटोरियल था। मैं जब इसको क्लोज करता हूँ ये मेरे से पूछेगा कि आपको क्लोज करना है या नहीं। हम इसको ओके कर देते हैं और ओके करते ही यहाँ पर दोबारा से वही स्क्रीन आ जाती है जो शुरू में आई थी, जिसमें हमने ये Instant Cutter वाला जो मोड है उसको सीख लिया किस प्रकार से काम में लेते हैं, कितना आसान था। किसी बड़ी क्लिप को छोटी में आप कन्वर्ट कर सकते हैं और ये लॉसलेस कटिंग है। लॉसलेस का मतलब होता है कि इसके अंदर क्वालिटी गिरती नहीं है। आने वाले ट्यूटोरियल में हम जारी रखेंगे फिल्मोरा के और फीचर्स को एक्सप्लोर करना। आपको जुड़े रहना है Banao Dikhao के साथ में। धन्यवाद।